दोस्तों welcome back to my channel. मैं हूं आपकी दोस्त shruti gupta और आज का वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है जिनकी स्किन ऑयली है, यानी oily skin, तेली त्वचा के लिए आज मैं आप लोग के साथ भारत के 10 टॉप फेसवाश शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों जिन लोगों की स्किन ऑयली होती है ना, उनको फेसवाश चुनते वक्त ना बहुत ही बुद्धिमानी दिखानी चाहिए। जी हाँ, क्योंकि अगर ज़्यादा रसायन वाला, ज़्यादा केमिकल वाला फेसवाश हम लोग इस्तेमाल करेंगे तो आपको मुहासे की दिक्कत हो सकती है, पिंपल्स की दिक्कत हो सकती है और अगर अच्छे से ऑयल नहीं निकलेगा, गंदगी नहीं निकलेगी तो आपके रोम क्षेत्र बंद हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपको black heads and white heads की प्रॉब्लम हो सकती है। तो इन सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हो आज का ये वीडियो देखिए, क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ top ten face wash share करने वाली हूँ। जो जो सबसे बड़ी कंफ्यूजन होती है ना कि यार हम कौन सा फेसवाश लें, तो ये कंफ्यूजन आपकी ख़त्म होने वाली है। मैं आपको सारे फेसवाश के बारे में बताऊंगी, प्लस उसके फ़ायदे और नुकसान भी आप लोग के साथ शेयर करूंगी। तो चलो दोस्तों आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बगल में लगी घंटी बजा देना है ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं Himalaya herbal purifying neem face wash के बारे में। आप टीवी में ऐड भी देखते होंगे कि सबसे पहले हमें इसी फेसवाश को ट्राई करना चाहिए, ऐसा कहा जाता है ऐड में, तो इसी की बात करते हैं। तो यह है हिमालय का प्रोडक्ट जिस पे आप विश्वास कर सकते हो, क्योंकि हिमालय के काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट आते हैं। हिमालय का herbal purifying neem face wash एक सोप फ्री फेसवाश है, यानी इसमें आपको सोप नहीं मिलेगा, केमिकल फ्री है। इसका हर्बल फार्मूलेशन चेहरे की गंदगी और पिंपल्स को दूर करता है। प्राकृतिक नीम और हल्दी के मिश्रण वाला ये फेसवाश एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल ग्लो से युक्त होता है। इसे खासतौर पर ऑयली स्किन को ध्यान में रखकर बनाया गया है। दोस्तों ये एक हर्बल प्रोडक्ट है। ये बहुत ही बेहतर तरीके से जो ऑयल होता है हमारे फेस का एक्स्ट्रा उसे कंट्रोल करता है, पिंपल से छुटकारा दिलाता है और चेहरे की गंदगी साफ करता है। लेकिन आपको बता दें, इसको लंबे टाइम तक यूज करने के बाद ही कोई असर दिखता है, तुरंत ही आपको असर नहीं दिखेगा। तो दोस्तों आप इसको ट्राई कर सकते हो क्योंकि हिमालय के प्रोडक्ट पर आप विश्वास कर सकते हो। Aroma magic neem and tea tree face wash. दोस्तों ऑयली स्किन के लिए यह फेसवाश बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, क्योंकि इस फेसवाश में आपको नीम के साथ टी ट्री एक्सट्रैक्ट भी मिलेगा। ये दोनों ही एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल होते हैं जो बैक्टीरिया को खत्म करते हैं और पिंपल्स भी एक तरह का बैक्टीरिया होता है। दोस्तों यह जो फेसवाश है ये आपके मुहासे को तो दूर करता है, साथ ही आपके स्किन पे जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसे निकाल कर हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी बनाता है। दोस्तों इसमें गुलाब के गुण भी मौजूद हैं जो जो ऑयल का बैलेंस होता है, ऑयल बैलेंस होता है, उसे बनाए रखने में मदद करता है। दोस्तों इसको यूज करने के बाद स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है, स्किन का जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो निकल जाता है। कील मुहासे से छुटकारा पाने में ये मदद भी करता है, साथ ही मुहासों के जो दाग धब्बे होते हैं उन्हें भी साफ करता है। और आपकी जो स्किन है पाँच से छः घंटे ऑयल फ्री रहती है और ये हल्के मेकअप को, यानी नॉर्मल से जो मेकअप होता है उनको साफ करने में ये हमारी हेल्प भी कर सकता है। दोस्तों एक इसकी जो नुकसान की बात करें तो इसका भी असर आपको काफ़ी दिन बाद दिखेगा और इसको यूज करने के बाद स्किन जो है बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। इसके लिए आपको मॉइस्चराइज़र लगाना पड़ेगा और अधिक सेंसिटिव स्किन अगर है तो ये आपको जलन भी दे सकता है। तो ये आपकी चॉइस है कि आप इसे ट्राई करना चाहते हैं या नहीं। दोस्तों मैं रिसेंटली अपने पिंपल से छुटकारा पाने के लिए hanfy neem फेसवाश का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसका फुल रिव्यू वीडियो मैंने आप लोग के साथ शेयर किया है। ये फेसवाश आपको नीम और टी ट्री एक्सट्रैक्ट के साथ आता है। पिंपल्स पे बहुत अच्छी तरह से वर्क करता है एंड हाँ, स्किन को हेल्दी बनाता है। दोस्तों इस फेसवाश के फ़ायदे की बात करूँ तो काफ़ी किफ़ायती भी है, क्योंकि 149 में आपको 150 ml product quantity के साथ ये आता है और इसमें नीम और टी ट्री के गुण आपको मिल जाते हैं और बहुत ही अच्छी तरह से ऑयल कंट्रोल करता है। और नुकसान की बात करें तो इसका असर तुरंत नहीं नज़र आएगा, इसको लंबे टाइम तक यूज करेंगे तब आपके पिंपल्स पर असर दिखेगा। दोस्तों hanfy neem फेसवाश का अगर रिव्यू वीडियो नहीं देखा, मैंने फुल डिटेल आप लोग के साथ शेयर किया इस फेसवाश के बारे में, ठीक है, विद डेमो भी आप लोग के साथ शेयर किया है। तो आप लोग इस फेसवाश को लेने से पहले मेरा वो वीडियो ज़रूर देखेगा। वीडियो के लिंक आपको आई बटन पे और वीडियो के एंड में मिलेगी। Lotus herbal tea tree and cinnamon anti acne oil control face wash खास तौर पर ऑयली स्किन को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। टी ट्री ऑयल में एंटी फंगल और एंटी इंफ्लामेटरी गुण होते हैं, जिससे त्वचा की सूजन कम होती है। यह आपकी त्वचा में गहराई से अंदर तक जाता है, पोर्स को बंद करता है और अंदर से त्वचा को रिपेयर करता है। यह मुहासों के निशानों को हल्का करने और त्वचा में प्राकृतिक तेल संतुलन को बनाए रखने में भी मदद करता है। वहीं इसमें मौजूद दालचीनी एक प्राकृतिक क्लिंजर है जो त्वचा से डेड स्किन सेल्स को हटाकर उसे प्राकृतिक रूप से निखारती है। इसको यूज करने के बाद आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा खिली खिली और जवा भी नज़र आती है। दोस्तों इसका नुकसान ये है कि नए पिंपल्स को तो नहीं आने देता, लेकिन पहले से मौजूद पिंपल्स पर ये अपना असर काफ़ी देर में दिखाता है। Biotique bio pineapple oil control foaming face wash for oily skin types. Biotique के प्रोडक्ट्स हर्बल होते हैं। पाइनएप्पल, नीम की पत्तियों और लौंग के तेल से तैयार किया गया बायोटिक का यह फेसवाश प्राकृतिक रूप से स्किन को प्रोटेक्ट करता है। यह त्वचा को साफ करके पोर्स को बंद करने और उन्हें स्वस्थ बनाने के लिए काम करता है। फायदे की बात करें तो यह ऑयली स्किन के लिए परफेक्ट है। यह खुले पोर्स को बंद करता है, यह त्वचा की गंदगी हटाकर उसे साफ करता है। दोस्तों इस फेसवाश के नुकसान की बात करूँ तो ये क्लेम करता है कि ये हर तरह के स्किन को सूट करता है, जबकि इसका असर केवल ऑयली स्किन पर ही अधिक होता है। ड्राई और कॉम्बिनेशन स्किन को ये और भी ज़्यादा ड्राई बना सकता है। क्लीन एंड क्लियर का फॉर्मिंग फेसवाश खास तौर पर त्वचा से अतिरिक्त तेल को हटाने के लिए तैयार किया गया है।
इसे यंग स्किन टोन को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। इसका लिक्विड फार्मूला चेहरे को बिना ड्राई करे गहरे से सफाई करता है, उसे सॉफ्ट एवं ग्लोइंग बनाता है। इसमें मौजूद इंग्रेडिएंट्स पिंपल्स को आने से रोकते हैं और उसे साफ और स्वस्थ बनाते हैं। दोस्तों इस फेसवाश के फायदे की बात करूँ तो आपको बता दूँ, यह त्वचा को गहराई से साफ करता है। यह इस्तेमाल में आसान है। इसे ट्रैवलिंग के दौरान भी आसानी से रखकर ले जाया जा सकता है। यह ज़्यादा महंगा नहीं है। यह कॉम्बिनेशन से ऑयली स्किन वालों के लिए अच्छा है। नुकसान की बात करें तो यह फेसवाश ड्राई स्किन वालों के लिए ठीक नहीं है। Neutrogena oil free acne face wash त्वचा से तेल को आसानी से निकालने में मदद करता है, साथ ही त्वचा को हाइड्रेट भी रखता है। यह एक जेल बेस्ड फेसवाश है जो इस्तेमाल करने में ज़्यादा ठीक नहीं है। यह फेसवाश त्वचा को गहराई से साफ करता है, उसे ड्राई नहीं बनाता है। इसका रोजाना इस्तेमाल आपकी त्वचा को काफ़ी फ़ायदा पहुंचा सकता है। फ़ायदे की बात करें तो यह त्वचा को गहराई से साफ करता है या ना सिर्फ त्वचा की गंदगी बल्कि मेकअप को साफ करने में भी मददगार है। यह फेसवाश त्वचा को अधिक ड्राई नहीं करता है और हर तरह के स्किन को सूट करता है। नुकसान की बात करें तो इसकी कीमत बाकी फेसवाश से थोड़ी ज़्यादा है। Jovees tea tree oil control face wash. Jovees के प्रोडक्ट हर्बल होते हैं। या फेसवाश त्वचा की गंदगी को साफ कर उसे कोमल बनाता है। या प्रोडक्ट फेशियल ऑयल को कंट्रोल तो करता है लेकिन ज़्यादा समय तक नहीं। Jovees tea tree oil control face wash कुछ हद तक ही कील मुहासे पर असरदार हो सकता है। इसे खास ऑयली स्किन के लिए बनाया गया है। ड्राई स्किन वाले इसका इस्तेमाल ना ही करें तो बेहतर है। आ, इसके फ़ायदे की बात करें तो यह आपकी आपके इसके फ़ायदे की बात करें तो यह आपकी जेब पर ज़्यादा भारी नहीं पड़ेगा। यह त्वचा को कोमल बनाता है और इसकी खुशबू काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। नुकसान की बात करें तो गर्मियों में इसका असर दो से तीन घंटे ही रहता है, इससे ज़्यादा नहीं। Pears oil clear glow face wash. Pears brand अपने साबुन के लिए बहुत ज़्यादा चर्चों में रहता है, मगर इसका फेसवाश कलेक्शन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। Pears oil clear glow face wash आपकी त्वचा से अतिरिक्त तेल को साफ करता है। इसमें मौजूद ग्लिसरीन स्किन को सॉफ्ट और ग्लोइंग बनाते हैं। यह त्वचा को गहराई से साफ कर डेड स्किन सेल्स से छुटकारा दिलाता है। बेहतर परिणाम के लिए इसे दिन में दो बार यानी सुबह और शाम दोनों में आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसके फायदे की बात करें तो पहली बात, ये आपकी स्किन को ड्राई नहीं करता है या पाँच घंटे से अधिक समय तक स्किन को ऑयल फ्री रखता है और इसकी जो महक होती है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और नुकसान की बात करें तो इसको बनाने में केमिकल का इस्तेमाल किया गया है। इसका जेल जो है वो काफ़ी थिक है, इसे साफ़ करने में थोड़ा समय लगता है। पतंजलि नीम तुलसी फेसवाश। दोस्तों पतंजलि के जो भी प्रोडक्ट हैं वो सभी प्राकृतिक तत्वों से भरपूर होते हैं। इसकी खास बात यह है कि किसी भी प्रोडक्ट को बनाने के लिए केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। पतंजलि नीम तुलसी फेसवाश भी इनमें से एक है। यह त्वचा में जमी हुई गंदगी को साफ कर उसे दिन भर फ्रेश बनाए रखता है और त्वचा लंबे समय तक जमा बनी रहती है। नीम और तुलसी के गुणों से भरपूर यह फेसवाश ऑयली स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है। और इसके फायदे की बात करें तो ये ज़्यादा महंगा नहीं है, यह आयुर्वेदिक है और नीम और तुलसी के गुणों से भरपूर है।
और इसके नुकसान की बात करें तो इसकी पैकेजिंग थोड़ी और बेहतर हो सकती है। तो दोस्तों ये थे इंडिया के top 10 face wash जिनके बारे में मैंने आप लोग के साथ शेयर किया। दोस्तों इनमें से कुछ फेसवाश मैंने यूज भी किया है पर्सनली और कुछ अभी तक यूज भी नहीं किया, बट इनके रिव्यू को पढ़ा है और यूट्यूब पे देखकर ही मैंने आप लोग के साथ शेयर किया। दोस्तों हो सकता है कुछ फेसवाश आपके स्किन पे असर करें, कुछ ना असर करें, वो हमारे स्किन बेस पर डिपेंड करता है कि हमारी स्किन की क्या ज़रूरत है। तो आपको जो फेसवाश आपके स्किन के अकॉर्डिंग अच्छा लगे आप उसे ट्राई करो, और अगर कोई फेसवाश आप ट्राई कर चुके हो तो अपना अनुभव उस फेसवाश को लेकर अच्छा था बुरा था मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में जरूर शेयर करना एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर करना। और पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, बगल में लगी घंटी बजा देना, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन, उसे भी क्लिक कर देना ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मैं इसी तरह के यूजफुल वीडियोस आप लोग के लिए लाती रहती हूँ। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।